दोस्तों ओम नमः शिवाय, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अक्टूबर 2023 में राहु के राशि परिवर्तन से धनु राशि के लोगों पर क्या प्रभाव देखने को मिलेगा। जानेंगे आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन सभी के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों राहु हमेशा ही उल्टी चाल से चलने वाला ग्रह है और लोगों का सोचना यह है कि राहु शनि की तरह ही प्रवृत्ति रखते हैं। राहु का गोचर व्यक्ति जीवन पर बहुत प्रभाव डालता है। जिन लोगों पर राहु की दशा चल रही है या महादशा चल रही है, उन पर राहु का प्रभाव ज्यादा देखने को मिलेगा। राहु और केतु को हाँ छाया ग्रह कहा जाता है। ये जिस राशि में बैठते हैं उसी का फल देते हैं। और ज्योतिष के अंतर्गत शनि ग्रह को सबसे मंद गति से चलने वाला ग्रह माना जाता है। गोचर के समय अंतराल को देखें तो इनके बाद यानी शनि के बाद राहु का नंबर आता है, जो सदैव उल्टी चाल से चलते हैं और लगभग डेढ़ वर्ष की अवधि में यह अपना राशि परिवर्तन करते हैं। राहु को शनिवत राहु कहा जाता है, यानी यह शनि के समान ही फल देते हैं। और राहु 30 अक्टूबर 2023 की दोपहर दो बजकर तेरह मिनट पर अपनी वक्री चाल चलते हुए मेष राशि से निकलकर देवगुरु के अधीन आने वाली मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। ज्योतिष में नव ग्रहों को प्रमुख स्थान दिया जाता है, जिनमें सात ग्रह पूर्ण ग्रह माने जाते हैं, जैसे कि सूर्य, चंद्रमा, बुध, मंगल, शुक्र, शनि और देवगुरु बृहस्पति। लेकिन इनमें दो ग्रह छाया ग्रह कहलाते हैं, जिनमें पहला राहु है और दूसरा केतु ग्रह है। ज्योतिष में जिसे कुछ लोग हिंदू ज्योतिष भी कहते हैं, राहु केतु को आध्यात्मिक और धार्मिक दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। इन छाया ग्रहों का भौतिक अस्तित्व नहीं है। राहु केतु को सूर्य और चंद्र के परिक्रमा पथ के कटान बिंदु के रूप में भी जाना जाता है। और आध्यात्मिक रूप से देखें तो शास्त्रों में एक पौराणिक कथा का जिक्र मिलता है, जिसे समुद्र मंथन के नाम से हम सभी जानते हैं। एक बार देवता और असुरों के बीच समुद्र मंथन की प्रक्रिया को जन्म दिया गया, जिसमें मंदरांचल पर्वत को मथनी और वासुकी नाग को रस्सी के रूप में प्रयोग किया। भगवान श्री महाविष्णु जी ने पूर्ण रूप लेकर इसे आधार दिया। तब देवताओं और दानवों ने साथ मिलकर समुद्र मंथन किया, जिसमें अनेक प्रकार के हीरे, रत्न, जेवरात निकले।
सबसे पहले उसमें विष निकला जिसका पान भगवान शिव ने किया और समस्त संसार की रक्षा की। उसके बाद अनेक प्रकार के रत्न आभूषण निकले जिन्हें देवता और दानवों ने आपस में बांट लिया और सबसे अंत में अमृत निकला जिसे लेकर देवता और दानवों में युद्ध छिड़ गया। दोनों ही उसे पहले प्राप्त करने के ऊपर झगड़ रहे थे। तभी देवताओं ने भगवान विष्णु की शरण ली। उन्होंने मोहिनी अवतार धारण किया। देवताओं और असुरों को अलग अलग पंक्ति में बैठने के लिए कहा। मोहिनी के रूप का मायाजाल असुरों को अपने मोह के बंधन में बांधने में सफल रहा। वो एक एक करके सबसे पहले देवताओं को अमृतपान कराने लगे, लेकिन एक असुर जिसका नाम स्वरभानु था अपना वेश बदलकर देवताओं की पंक्ति में जा बैठा। जैसे ही उसने अमृतपान किया तो सूर्यदेव और चंद्रदेव ने उसे पहचान लिया और भगवान मोहिनी को बता दिया। तुरंत भगवान विष्णु ने अपने सुदर्शन चक्र से उसका सर धड़ से अलग कर दिया। इसमें सिर का हिस्सा राहु कहलाया और धड़ को केतु के नाम से पहचाना गया। लेकिन अमृत के प्रभाव से उसकी मृत्यु नहीं हुई। तब से राहु और केतु सूर्य और चंद्र को ग्रहण लगाते हैं। राहु एक दोहे के समान है जो व्यक्ति के जीवन में भ्रम फैलाने का कार्य करता है। राहु एक कूटनीतिक में माहिर करता है। जिन लोगों को राहु की कृपा होती है वह राजनीति और कूटनीति के क्षेत्र में माहिर बनते हैं। राहु बहुत जल्दी रूप बदलने वाला होता है, तेज बुद्धि वाला होता है, व्यक्ति को भ्रमित भी करता है। लेकिन ये एक पावरफुल ग्रह है जो तत्काल प्रभाव देने वाला ग्रह है। व्यक्ति को रातों रात अमीर बना सकता है। राहु की दशा में जातक को स्वप्न में सर्प दिखाई देते हैं क्योंकि राहु का संबंध सर्प से माना जाता है। साथ ही जीवन में झूठी आशाएं, अंधविश्वास, धुंधली दृष्टि भी राहु लाता है। लेकिन कुंडली में योगकारक ग्रह के साथ केंद्र या त्रिकोण भाव में स्थित हो तो यह योगकारक बनकर जीवन में हर सफलता प्रदान करा सकता है। राहु व्यक्ति को मान सम्मान दिलाता है, धन की प्राप्ति भी कराता है, शत्रुओं पर विजयी दिलाता है, व्यक्ति को मजबूत व्यक्तित्व प्रदान कराता है। जहां राहु होता है वहां चाहत होती है और चाहत पूरी भी होती है, और जहां केतु होगा वहां चाहत भी नहीं होगी, क्योंकि केतु आध्यात्म की ओर, एकांत की ओर यानी संतों की ओर ले जाता है। राहु इच्छाओं को पैदा करने वाला ग्रह है, ताकतवर ग्रह है, दिमाग है। केतु के पास दिमाग नहीं है। राहु रातों रात किस्मत को बदल देता है क्योंकि राहु चतुर है, चालाक है, पावरफुल है। राहु और शनि की वजह से ही चीजों में बहुत जल्दी परिवर्तन होता है। ये अचानक लाभ देते हैं और अचानक नुकसान भी करते हैं। और यहां 30 अक्टूबर से राहु आपके चतुर्थ भाव में सक्रिय रहेंगे। तो राहु की यह स्थिति आपके पारिवारिक जीवन में थोड़ा उतार चढ़ाव दे सकती है।
यदि आप सरकारी नौकरी करते हैं तो आपका स्थानांतरण घर से दूर हो सकता है, यानी कि कुछ समय के लिए घर से दूरी बन जाएगी। काम के सिलसिले में बाहर जाना पड़ सकता है। पारिवारिक जीवन का सुख प्राप्त उठाने में परेशानियां उठानी पड़ेंगी, हालांकि अन्य सुखों की प्राप्ति आपको होगी। परिवार में आपसी सामंजस्य बहुत अच्छा बना रहेगा, एक दूसरे के प्रति प्रेम भाव रहेगा, माता का सपोर्ट आपको मिलेगा। इस दौरान भूमि, भवन, प्रॉपर्टी में निवेश करने से आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी, साथ ही वाहन सुख की प्राप्ति होगी। चतुर्थ भाव से ये आपके कैरियर और व्यवसाय के भाव पर, दसम भाव पर दृष्टि डालेंगे, तो ऐसे में कठिन परिश्रम आपको करना पड़ेगा। काम का दबाव भी आप पर बन सकता है, जिससे कई बार मानसिक रूप से परेशान हो सकते हैं, तो ऐसे में धैर्य रखें। ये आपके अंदर ऊर्जा, साहस, पराक्रम को पैदा करेंगे। आपकी सोच और समझ बहुत अच्छी होगी, निर्णय लेने में आसानी होगी। इस दौरान आप अपने विरोधियों को, प्रतिद्वंदियों को टक्कर देने में कामयाब होंगे, यानी आप उन पर विजयी होंगे। तो यहां राहु आपको साहसी बनाएगा, राजसत्ता के माध्यम से सुख दिलाने का कार्य करेगा। जो लोग राजनीतिक क्षेत्र में हैं उन्हें किसी पद की प्राप्ति हो सकती है। साथ ही इस दौरान अच्छे लोगों से संबंध होंगे और किसी प्रशासनिक व्यक्ति के माध्यम से आपका ऐसा कोई कार्य बनेगा जो पिछले काफी समय से रुका हुआ था, यानी आपको धन प्राप्ति के योग भी बनेंगे, आर्थिक स्थिति अच्छी हो जाएगी। घर से संबंधित सामान की खरीदारी होगी, यानी लग्जरी लाइफ भी आप जिएंगे। पैसा तो खर्च होगा लेकिन इनकम भी बढ़ेगी। जो लोग बाहर जाना चाहते हैं विदेश, यानी तो उनका विदेश जाने का सपना पूरा होगा। आपके कार्य क्षेत्र में जो पिछले समय से कुछ बाधाएं, रुकावटें उत्पन्न हो रही थी, वो बाधाएं खत्म होंगी, यानी राहु यहां आपको नौकरी के मामले में राहत देंगे। व्यापार व्यवसाय में भी सफलता प्राप्त होगी। तो साझेदारी के मामलों में यहां स्थित राहु आपको अच्छे परिणाम देंगे। इस दौरान जीवन साथी के साथ आपके मधुर संबंध होंगे और जीवन साथी का पूरा सहयोग आपको मिलेगा। पुत्र सुख की प्राप्ति होगी और भाग्य का पूरा पूरा साथ आपको मिलेगा। मानसिक शांति प्राप्त होगी, यानी राहु की यह स्थिति आपके सभी सुखों को देने वाली होगी, जिससे आपका मन काफी प्रसन्न नजर आएगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक।